ही गाईज विल्कम बैक टो माई चैनल फ्रेंज कैसे हो आप सब भी और नालो कितना भी कुछ कर लो बट कोई डिफरेंस नहीं होने वाला है लेकिन इस बार मैंने कुछ अलग करने की सोची है हुआ है तो पहुंच गई हूँ अपनी मैट्र स्टेशन के पास और यहां कर नजारा मैं आपको दिखा रहे हूं यह हम आटो से जा रहे हैं और उतर कर मैं पैदल मैट्र स्टेशन की तरफ आ रही हूं आटो से मैं उतर चुकी हूं अभी जो मैंने आपको दिखा रहा था उस दौरान मैं आटो के अंदर थी और वहीं का मैं आपको दिखा रही थी यह मैं यहां से अब पैदल उपर की तरफ जाओंगी उपर की तरफ है मैट्रोई स्टेशन जो है तो यह हैं एक्स इस टाइम पर मेंटे dependence बनाना है distance बनाना है और दूरी बनानी है वगएरा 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 लेकिन यहां पर आप देखें यह कौन से दूरी नज़र आ रहे है भाई इतनी लंबे slash line अकिछ कहा होती है यह entry के line और आज पहली पार लगी है इतनी लंबी लाइन सो एक तो वैसी लेट हो जाते हैं लेकिन यार क्या हो रहा है यह यहां पर एंट्री की लाइन इतनी लंबी लगी होई है ना बाई गौड देखकर ना इसको गुसा भी आ रहा है लेकिन यह क्या यह सिर्फ पांस साथ लोगों को ही अंदर जाने दे रहे हैं उसके बाद यह लोग रोक रहे हैं फिर दो तिन मिनट के बाद पिर जाने के लिए अंदर फिर एंट्री के लिए बोल रहे हैं यह हम आ चुके हैं मेट्रो के अंदर तो बस अब मैं पहुचने वाली हूँ, अल्मोस्ट मैं पहुच ही गई हूँ, तो बस अब हम मिलती ही, face to face, so guys, नई है रेजलेशन पर हम बात करेंगे आज, क्योंकि आने वाला है, happy new year, और आप सभी को, advance में, सभी को, happy new year, Hey guys, कैसे हो आप सभी, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, और कमेंट में मुझे लिखकर जरूर बताना कि आप सब क्या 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 कर रहे हो, क्योंकि नया साल आ रहा है, so, आपका कोई नया रेजलेशन बना है, कि नहीं बना है, या क्या करने वाले हो, आप इस साल या अगल क्योंकि अगले साल आने में बहुत जादा टाइम नहीं बचा है, तो नया रेजलेशन बनाया, कि नहीं बनाया, और पिछले साल आपने कौन सा रेजलेशन बनाया था, मैं जहां तक अपनी बात कहूं, तो मैंने ऐसे कोई पर्टिकुलर रेज़ेशन अपना नहीं बनाया था क्योंकि में लाइफ ओल्मोस्ट नॉर्मली चलती है और ऐसी ही आगे भी चलती रहेगी मैं कितने भी रेजुलेशन बना लू कितना भी कुछ कर लो बट कोई डिफरेंस नहीं होने वाला है लेकिन इस बार मैंने कुछ अलग करने की सोची है थोड़ा सा डिफरेंट करने क कि देखो साकिब फिर देखना कैसा फिल होता है तो बस वही करने जा रही हूं मैं इस बार का मेरा रेजुलेशन जो है वह यही है कि मैं थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालने वाली हूं थोड़ा सा अपने लिए वक्त निकालने वाली हूं थोड़ा सा अपने लिए सो लिए नेगेटिव हैं बहुत सारी बाते ऐसी हैं जो मुझे दुखदाई होती हैं जो मेरे लिए दुखदाई होती हैं और जो मुझे हट करती हैं उन में से जितना हो सकेगा कोशिश करूँगी मैं उन सब को दूर करने की उन सब को इगनोर करने की येस गाइस सब से अच्छा होता है इगनोर करना तो बुरी चीजों को आप इगनोर करो भले ही आप उनके लिए कितना भी जरूरी हो भले ही वो आपके लिए कितना भी जरू पूरी हैं लेकिन अगर वो चीजे आपको दुख दे रही हैं आपको परिशान कर रही हैं तो थोड़ा सा इग्नोर करने की आदर डालो क्योंकि यही इग्नोर इंसना हमें हमारे बारे में सोचने के लिए टाइम देती हैं वरना हम इनमें ऐसे उलच जाते हैं इनहीं के अच् में अलब कल जाती हैं कुछ पता ही नहीं चलता सो अब की बात मैंने भी कुछ एसा ही सोचा है क्यों की मुझे कि कि बहुत अच्छी बहुत लोगों के Nepset को ने कि लिए न 06 छी यना विष्जय लोगों के लिया हमहें उनना इस वक्त अपने इवफ ukd को हमारे उस वक्त का कोई कि इसके पीछे हम अपना देते हैं हर तरह से हम उनके लिए अच्छा करने के कोशिश करते हैं उसके बावजुद भी वो लोग हमारे दोकॉD की भी इजद नहीं कर सकते हैं सब्ढ़ी से लोगों के लिए क्या करना है यार यह बताओ ना क्यूँन जीना राइंआ झाल कि जो तुम्हारे बिल्कुल इजद सकते में संद्षीते तुम्हारे crimin क्या है है ऐसे लोगों के लिए तुम्हें अपनी जीजान लगाने से अपनी मेहनत करने से क्या फाइदा मिलता है कोई फाइदा नहीं है यह बात अलग है कि फाइदे नुकसान के लिए रिष्टे नहीं बनते रिष्टे तो दिलों से होते हैं लेकिन एक बात बताओ जहां दिलों का का भी रिष्टा नहीं है सिर्फ समझोती का रिष्टा है तो उस रिष्टे को क्यों निभाना है सो गाइस कुछ ऐसा ही रिजुलिशन आप भी बनाओ मैंने बनाया है देखती हूं कहां तक फॉलो कर पाती हूं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इसमें अडंगा डालने वाली ह मैं बहुत लोगों को इगनोर करने वाली हूं बहुत लोगों को दूर करने वाली हूं और काफी कुछ ऐसा है जो मैं कुछ चेंज करने वाली हूं सिर्फ अपने लिए देखने वाली हूं अपने लिए सोचने वाली हूं थोड़ा वक्त अपने लिए भी निकालने वाली और मुगे कमेंट में जरूर बताना गाईज तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ बाई